राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ कांग्रेस नेता Acharya Pramod Krishnam ने फिर ट्वीट किया है। सीएम गहलोत के स्वागत के लिए बिछाए गए फूल तो आचार्य प्रमोद को याद आए फिर से सचिन पायलट। आचार्य प्रमोद ने एक बार फिर सचिन पायलट का खुलेआम समर्थन किया है और बड़ी बात कही है। पायलट समर्थक Acharya Pramod Krishnam अक्सर सोशल मीडिया के जरिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को निशाने पर लेते रहे हैं। प्रियंका गांधी के भी करीबी माने जाते हैं Acharya Pramod Krishnam. दरअसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो खूब वायरल हो रहा है। वीडियो में रेड कारपेट की जगह जमीन पर गुलाब की पंखुड़ियां बिछाई गई हैं। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के जोधपुर में स्वागत के लिए गुलाब की पंखुड़ियां बिछाई गई थीं। वीडियो वायरल होने के बाद कई लोगों ने इसकी प्रशंसा की, वहीं कई यूजर्स इस पर तंज भी कसते दिखाई दे रहे हैं। कांग्रेस के नेता हैं Acharya Pramod Krishnam, मुख्यमंत्री पर तंज कसने में वो भी नहीं चूके। ये वीडियो देखने के बाद Acharya Pramod Krishnam ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पर निशाना साधा और अपने ट्वीट में लिखा, खुद के लिए फूल और पायलट के लिए कांटे। हालांकि ये कोई पहला मौका नहीं है जब Acharya Pramod Krishnam इस तरीके से अशोक गहलोत के लिए टिप्पणी कर रहे हैं। हम आपको बता दें, जोधपुर में एक शाही शादी के दौरान पहुंचे थे अशोक गहलोत और इसी तरह से सभी का स्वागत किया गया था। जैसे ऐसा नहीं कि अशोक गहलोत का स्वागत जो है वो विशेष रूप से फूलों से किया गया, जितने भी मेहमान पहुंच रहे हैं यहाँ पर उनका स्वागत किया जा रहा है। लेकिन Acharya Pramod Krishnam को एक मौका मिल गया इस तस्वीर के जरिए, इस वीडियो के जरिए, और वो सचिन पायलट का पहले भी समर्थन करते रहे हैं। इससे पहले भी उन्होंने ऐसा ही एक ट्वीट किया था। दरअसल गुजरात हिमाचल चुनाव के बाद में जो पायलट समर्थक Acharya Pramod Krishnam ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को निशाने पर लिया था। Acharya Pramod Krishnam ने अपने एक ट्वीट में लिखा था, युवा नेता सचिन पायलट हिमाचल के ऑब्जर्वर थे और हमारे अनुभवी नेता अशोक गहलोत गुजरात के। आगे मुझे कुछ नहीं कहना। मैं आपको ये बता दूं कि हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस को अच्छी खासी जीत मिली, तो वहीं गुजरात में एक ऐतिहासिक हार का सामना करना पड़ा था, बुरी तरह से परास्त हुई थी। तो ऐसे में ये बताया जा रहा था कि सचिन पायलट को जहां की जिम्मेदारी मिली वहां पर बड़ी कामयाबी मिली है और जहां पर अशोक गहलोत के हाथ में जिम्मेदारी थी वहां पर बंटाधार हो गया। सचिन पायलट को हिमाचल का स्टार प्रचारक बनाया गया था। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस जीत गई। गहलोत को गुजरात की जिम्मेदारी थी, गुजरात में कांग्रेस की हार हुई। ऐसे में आचार्य प्रमोद ने इशारों इशारों में सीएम गहलोत के फेल्योर को सामने रखा और सचिन पायलट को हिमाचल की जीत का श्रेय दिया। सीएम बदलने की मांग करते रहे प्रमोद कृष्णम। ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी कई बार Acharya Pramod Krishnam सचिन पायलट को राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाने की मांग कर चुके हैं। आचार्य प्रमोद ने पंजाब में मुख्यमंत्री बदलने के बाद राजस्थान की सीएम बदलने की मांग की थी। प्रियंका गांधी के नजदीकी यूपी कांग्रेस के नेता Acharya Pramod Krishnam ने पंजाब की तर्ज पर राजस्थान में भी सीधे मुख्यमंत्री बदलने की मांग की थी। पायलट खेमे के नेता दबी जुबान में मुख्यमंत्री बदलने की मांग करते रहे हैं, लेकिन Acharya Pramod Krishnam खुलकर पायलट की पैरवी कर रहे हैं। आचार्य प्रमोद ये भी कह चुके हैं कि मैं कांग्रेस कार्यकर्ताओं की भावनाओं की बात कर रहा हूं। राजस्थान के कार्यकर्ताओं में यह चर्चा आम है कि पायलट के साथ नाइंसाफी हुई है। सचिन पायलट ने नेतृत्व का आश्वासन मानकर काम किया है।
पायलट के समर्थक बीते कुछ महीनों से सचिन पायलट को सीएम बनाने की मांग कर रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान भी पायलट के समर्थकों ने राहुल गांधी के सामने पायलट के समर्थन में नारेबाजी की थी। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस भी सीएम गहलोत और अशोक पायलट खेमों के बीच रिश्तों की खाई को खत्म करने में जुटी हुई है, लेकिन वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। इस बीच सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या विधानसभा चुनाव से पहले rajasthan congress में कोई बड़ा बदलाव होगा? क्या सचिन पायलट राजस्थान के मुख्यमंत्री बनेंगे? आपकी राय क्या है? आप अपनी राय जरूर लिखें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।